भारत के कोने कोने से लोग अमृतसर के वाघा बॉर्डर पर इकट्ठे होकर अपने देश के हीरो पायलट अभिनंदन का स्वागत करने के लिए बॉर्डर पर पहुँचे हुए हैं। अटारी बाघा बॉर्डर सरहद पर भारी तादाद में खड़े लोग विंग कमांडर के स्वागत में ढोल नगाड़े और पटाखे लेकर अपने हीरो के लिए देशभक्ति के गीत गा रहे हैं। बडगाम में हुई विमान दुर्घटना में शहीद हुए पायलटों की सूची में वाराणसी के विशाल पांडे भी शामिल हैं। शहीद पायलट का पार्थिव शरीर उनके पैतृक आवास हुकुलगंज पहुँचा, जहाँ उनके अंतिम दर्शन के लिए लोगों का हुजूम उमड़ा। वहीं लोगों ने उनकी विदाई करते हुए पाक के खिलाफ आक्रोश जाहिर कर पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे भी लगाए। इस मौके पर जिले के सभी आला अधिकारी भी मौजूद रहे। पीओके के रेल मंत्री शेख रशीद ने पाक की खराब रेलवे सुविधाओं को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि चार अरब रुपए के प्रावधान मिलने के बावजूद एम एल वन में अब रेलवे की सुविधाओं को लेकर अब तक अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है। इसी के साथ अवैध अतिक्रमण की जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि अधिकारियों ने सक्रिय रूप से भूमाफियाओं से तख्ते बही की जमीनें छुड़वा ली हैं। अमेठी में बाइक सवार तीन लोगों को तेज रफ्तार से चल रहे डंफर ने जोरदार टक्कर मार दी, जहाँ एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई, बाकी दोनों युवक बुरी तरह से घायल हो गए। वहीं सूचना मिलने के बाद पहुँची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया, साथ ही घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया, जहाँ इलाज के दौरान उनकी भी मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर फरार आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। होली के लिए रेलवे ने एक बड़ा प्लान बनाया है। आपको बता दें कि यात्रियों की सुविधाओं के लिए रेलवे प्रशासन ने होली स्पेशल ट्रेनों का रूट चार्ट तैयार कर लिया है। होली स्पेशल ट्रेनों का संचालन 12 मार्च से 26 मार्च के बीच होगा। इससे लखनऊ के रास्ते गुजरने वाली ट्रेनों से यात्री अपने गंतव्य स्थान तक आसानी से पहुँच सकेंगे। रामपुर के सोनापुर गाँव में एक घर में मिट्टी के तेल की डिबिया से अचानक आग लग गई। इस हादसे में घर में मौजूद देवर और भाभी आग की चपेट में आकर बुरी तरह झुलस गए, जिसके बाद आसपास के लोगों ने घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। फिलहाल पीड़ितों का इलाज चल रहा है, जहाँ दोनों की हालत गंभीर बनी हुई है। सहारनपुर के स्टेशन के सेकेंड एंट्री गेट का भाजपा सांसद राघव लखनपाल ने उद्घाटन किया। वहीं इस दौरान गेट के बनने की खुशी जताते हुए नगरवासियों का कहना है कि लकड़ी के पुल से होकर गुजरने से काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, जिसके चलते हम लोग एक अच्छे पुल के इंतजार में थे, जो आज जाकर पूरा हो गया है। मथुरा के रहने वाले लाल पंकज नौबार एयर इंडिया के पद पर तैनात थे, जो दो दिन पहले एक विमान क्रैश हो जाने से शहीद हो गए। वहीं शहीद के पार्थिव शरीर को उनके स्थानीय आवास पहुँचते ही परिजनों में कोहराम मच गया, जिसे देखने के लिए हजारों की संख्या में लोगों की भीड़ उमड़ गई। इस दौरान सभी लोगों ने शहीद जवान की शहादत पर नम आंखों से विदाई दी।
दिल्ली के सरिता विहार में एक महिला का शव बोरे में मिलने से हड़कंप मच गया। दरअसल किसी रंजिश के चलते कुछ लोगों ने युवती की हत्या कर उसे मौत के घाट उतार दिया और घटना को अंजाम देकर आरोपी मौके से फरार हो गए। वहीं सूचना पर पहुँची पुलिस ने घटनास्थल का जायजा लिया। साथ ही परिजनों की तहरीर पर पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर मामले की कार्रवाई में जुटी हुई है। श्रावस्ती ज़िले के मनुडी गाँव में खेत से चारा लेने गई महिला के साथ युवक द्वारा दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है, जिससे गुस्साई महिला ने युवक के ऊपर धारदार औज़ार से हमला कर उसका गुप्तांग काट दिया। गंभीर हालत में युवक को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं युवक का कहना है कि आपसी रंजिश के चलते मुझे जान से मारने की कोशिश की गई।